हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे दोस्तों कि आप AdobePhotoshop में passport size photo कैसे बना सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं कि मेरे पास कुछ इस प्रकार से फ़ोटो था। उस फोटो में मैंने क्या किया दोस्तों, सबसे पहले मैंने फ़ोटो का बैकग्राउंड को रिमूव किया। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास जो फ़ोटो का बैकग्राउंड था कुछ इस कलर से था, उसको मैंने ब्लू कलर में कन्वर्ट किया है। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि मैंने फ़ोटो को थोड़ा सा एडिट भी किया है दोस्तों। तो अगर जो आप भी सीखना चाहते हैं कि सभी काम AdobePhotoshop में कैसे किया जाता है तो वीडियो पर बने रहिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूँ। सर स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सिखाता हूँ कि आप AdobePhotoshop में passport size photo कैसे बना सकते हैं। तो चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में आप AdobePhotoshop को ओपन कर लीजिएगा। चलिए मैं अपना AdobePhotoshop को मैं ओपन कर लेता हूँ। मेरा AdobePhotoshop दोस्तों देख सकते हैं कि ओपन हो चुका है दोस्तों। इसी प्रकार से दोस्तों आपका भी AdobePhotoshop ओपन होगा। इतना काम करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको अपना लेयर पैनल को ऑन करना है। तो लेयर पैनल को ऑन कैसे करते हैं, तो उसके लिए आप देख रहे हैं कि यहाँ पर देख मेनू बार में एक ऑप्शन आपको मिलेगा विंडो, इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें आपको लेयर वाले ऑप्शन को टिक कर देना है। तो आपका लेयर पैनल कुछ इस प्रकार से ऑन हो जाएगा। इतना काम करने के बाद दोस्तों आप जिस फोटो को आप passport size photo बनाना चाहते हो उस फोटो को आप अपने AdobePhotoshop में ओपन कीजिएगा। फोटो ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर फाइल का ऑप्शन मिलता है, फाइल पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा ओपन, जिसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस ओ, या फिर आप कंट्रोल प्लस ओ भी कीबोर्ड से प्रेस कीजिएगा तो भी आप फोटो को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए मैं ओपन पर क्लिक करता हूँ और आप अपना फोटो को यहाँ से सिलेक्ट कर कर उसको आप ओपन कर लीजिएगा। चलिए अपना फोटो को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो कुछ इसी टाइप से दोस्तों आप भी अपने फोटो को ओपन कर लीजिएगा। फोटो मेरा ओपन हो चुका है दोस्तों। अब मैं चलिए passport size photo बनाने का जो भी तरीका होता है उसको मैं बताता हूँ। तो passport size photo बनाने के लिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, फोटो को मैं क्रॉप करूँगा। तो क्रॉप कैसे मैं करूँगा, तो क्रॉप करने के लिए टूल बार में एक ऑप्शन आपको दिया जाता है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं कि इसमें आप एक ऑप्शन आपको मिलता है क्रॉप टूल, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं इस प्रकार से रहेगा क्रॉप टूल। तो इसको आपको सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों ऊपर जब आइएगा तो इसमें आपको लिखा रहेगा विथ और हाइट और रेजुलेशन। तो आपको विथ में लिखना है 1.2 इंच, हाइट में लिखना है 1.5 इंच और रेजुलेशन में आपको 300 लिखना है। यानी कि कुछ इस प्रकार से दोस्तों सबसे पहले आपको सेटिंग कर लेना है। उसके बाद अब चलिए मैं अपने फोटो को क्रॉप कर ले, कर ला, करता हूँ। तो क्रॉप करने के लिए आपको इस क्रॉप टूल को सिलेक्ट कर कर अपने फोटो को कुछ इस प्रकार से इसको प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फोटो क्रॉप करने का ऑप्शन आ चुका है। तो इसको क्या करना है, इस क्रॉप टूल को आप अपने फोटो के अनुसार इसमें आपको फोटो को एडजस्टमेंट करना होता है। तो देख सकते हैं कुछ इस इस टाइप से मैं क्या हूँ और उसके बाद मैं ओके कर देता हूँ। इसमें आपको ध्यान रखना है कि दोनों कंधा जो आपका होना चाहिए दोस्तों वो बराबर होना चाहिए। और इतना काम करने के बाद दोस्तों ऊपर मैं टिक आउट कर देता हूँ। तो इस प्रकार से दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा फोटो यहाँ पर क्रॉप हो चुका है पासपोर्ट साइज के रिकॉर्डिंग।
इतना काम करने के बाद दोस्तों अब चलिए मैं अपना जो भी फोटो का मेरा बैकग्राउंड है दोस्तों उसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, मैं चलिए जूम कर कर आपको दिखा देता हूँ। बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए एक एक टूल मिल होता है AdobePhotoshop में, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसे बोलते हैं पॉलीगॉन लासो टूल। इस टूल को आपको सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं इस टूल को, जैसे कि मैं आपने देखा कि मैं इस टूल को मैंने सिलेक्ट किया है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब चलिए इसका यूज़ कैसे करते हैं बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए। तो आप सबसे पहले अपने फोटो को जूम कर लीजिएगा। फोटो को जूम करने के लिए आप कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस का यूज़ कीजिएगा तो आपका फोटो जूम होगा और कंट्रोल माइनस से फोटो आपका जूम आउट होता है। तो चलिए मैं फोटो को जूम कर लेता हूँ और मेरा पॉलीगॉन लासो टूल सिलेक्ट है। अब चलिए देखिए एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे इसका यूज़ किया जाता है। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है कि आपको जैसे कि मान लीजिए सिलेक्शन बनाना होता, होता है, जैसे कि यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं किस प्रकार से सिलेक्शन बना है और फिर इस प्रकार से यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और कुछ इस टाइप से यहाँ पर करता हूँ और इस प्रकार से यहाँ पर करता हूँ। इसी प्रकार दोस्तों आपको माउस से क्लिक करते हुए आगे की ओर बढ़ना है और सिलेक्शन बनाते हुए चलना है। तो इस प्रकार से जैसे कि मान लीजिए आपने सिलेक्शन बनाया, उसके बाद आपको अपने फोटो को छोटा कर लेना। छोटा करने के लिए आपको कंट्रोल माइनस का यूज़ करना है। तो मेरा फोटो छोटा हो गया तो इसको इधर मैं क्लिक करता हूँ और इधर क्लिक करता हूँ और इधर और कुछ इस टाइप से दोस्तों इसको यहाँ पर मैं जा कर के मिला देता हूँ इस प्रकार से। और उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से डिलीट बटन को प्रेस कर देना। तो देख सकते हैं कि यहाँ का जो बैकग्राउंड रहेगा दोस्तों जो भी सिलेक्ट हुआ था वो यहाँ पर वाइट हो चुका है। उसके बाद आप आपको इस सिलेक्शन को हटा, हटाने के लिए आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डी बटन को प्रेस कर कर डिसलेक्शन कर सकते हैं। और फिर से आपको यही स्टेप को फॉलो करना है। फिर से आपको अपने फोटो को जूम कर लेना है। जूम करने के बाद जैसे कि आप देखें मैंने फोटो को जूम किया है और फिर से मेरा पॉलीगॉन लासो टूल सिलेक्ट है दोस्तों। और थोड़ा सा एक फिर से मैं वही काम दोहराता हूँ दोस्तों। फिर से मैं अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर रहा हूँ जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। तो फिर से आपको ये काम करना है। फिर से मैं क्लिक किया हूँ और कुछ इस टाइप से क्लिक करते हुए अपने फ़ोटो को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ दोस्तों। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर कर अपने पूरे जो जो भी आपका बैकग्राउंड है दोस्तों उसको आप रिमूव कर लीजिएगा। तो चलिए मैं जल्दी से कर लेता हूँ। दोस्तों आपने देखा कि मैंने पॉलीगॉन लासो टूल की मदद से मैंने अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड को रिमूव कर लिया दोस्तों। तो कुछ इसी तरह से दोस्तों आपको भी अपना बैकग्राउंड को रिमूव कर, कर लेना है। बैकग्राउंड रिमूव करने में थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, लेकिन आप अच्छी तरह से कीजिएगा, थोड़ा सा बढ़िया से कीजिएगा तो आपका बैकग्राउंड भी इसी तरह से दोस्तों क्लियर से रिमूव हो जाएगा। बैकग्राउंड रिमूव करने के बाद दोस्तों अब आपको चलिए आप अगला स्टेप में बताता हूँ। बैकग्राउंड जब आपका रिमूव हो जाएगा तो आपको क्या करना है, लेयर पैनल में आना है। लेयर पैनल में आने के बाद इस वाले लेयर को राइट क्लिक करना है, इसमें आपको डुप्लीकेट लेयर इसको कर देना होगा। यहाँ से ओके कीजिएगा तो आपका लेयर यहाँ पर डुप्लीकेट हो जाएगा। इतना काम करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको कलर वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस कलर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसमें आपको जो भी कलर का बैकग्राउंड आप रखना चाहते हैं उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको ओके कर लेना है और देख सकते हैं कि एक कलर वाला बैक आपको मैं, मैं आपको जूम कर कर दिखा देता हूँ। इस टूल को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोटो पर इसको क्लिक कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं कि पीछे में आपका बैकग्राउंड आ, आ चुका है। अगर जो आपको लगता है कि मैं को, कोई और नया नया कलर ऐड करना चाहता हूँ तो फिर से आपको एक काम करना है, इस कलर पर आपको क्लिक करना है। और जैसे कि मान लीजिए आपको ये वाला कलर चाहिए तो इस पर क्लिक कीजिएगा और ये वाला टूल आपका सिलेक्ट रहना चाहिए। उसके बाद जब आप पीछे क्लिक किया तो देख सकते हैं कि यहाँ पर कलर ऑटोमेटिक यहाँ पर यानी कि चेंज हो चुका है दोस्तों। तो कुछ इसी टाइप से दोस्तों आप अपने अनुसार यहाँ पर कलर रख सकते हैं अपने बैकग्राउंड को। तो इतना काम दोस्तों आपको कर लेना। चलिए मैं ब्लू कलर कलर को ही बैकग्राउंड में रखता हूँ, तो मैं ब्लू कलर को मैं फिर से सिलेक्ट कर लिया हूँ, यहाँ से मैं इसको फिल कर देता हूँ। इतना काम करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब आपको अपना जो भी ले, लेयर आपका सिलेक्ट रहेगा दोस्तों, जो आप जो आपने कलर फिल किया तो उसी लेयर पर आपका आपको क्लिक रहना रखना है और अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एल बटन को प्रेस करना है। उसके बाद आपको अपना फोटो का ब्राइटनेस बढ़ाना है, तो ब्राइटनेस बढ़ाने के लिए आपको कुछ इस तरह से दोस्तों लेवल मिलता है वन टू थ्री। तो आपको इस तरह से दोस्तों इधर पर लेवल को थोड़ा सा आपको बढ़ाना है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो देख सकते हैं कि आपका जो फोटो रहेगा दोस्तों उसमें लाइट बढ़ेगा, तो आप अपने अनुसार से इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मैं इतना मैं रहने देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। उसके बाद मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एम बटन को प्रेस करता हूँ और इस पर इसमें मैं कर्व कर्व देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑन हो चुका है, इससे भी लाइट बढ़ता है। तो ये बीच वाले ग्राफ को आपको माउस से पकड़कर ऊपर की ओर उठाना, तो देख सकते हैं कि फोटो में आपका लाइट बढ़ेगा। तो इसमें भी आप अपने अनुसार लाइट बढ़ा सकते हैं या फिर कम भी कर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा लाइट बढ़ाया हूँ, यहाँ से मैं ओके कर देता हूँ। उसके बाद फिर से मैं कीबोर्ड से कंट्रोल बी बटन को प्रेस किया, उससे क्या होता है कि आपका फेस का कलर मैचिंग होता है। तो इसका भी आप यूज़ कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा थोड़ा जब भी आप यूज़ कीजिएगा तो खुद ब खुद आपको पता चलेगा। तो इसका भी आपको लगता है तो इसका भी यूज आप अपने फ़ोटो में कर सकते हैं। चलिए इस, कुछ इस प्रकार से मैंने किया है और उसके बाद मैं ओके कर देता हूँ दोस्तों। अब चलिए मेरा passport size photo बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों। अब मैं सिर्फ क्या करूँगा, अब मैं इसको एक पेज पर एडजस्टमेंट करूँगा। तो पेज लेने के लिए आपको फाइल पर क्लिक करना है। फाइल पर क्लिक करने के बाद आपको न्यू पर क्लिक करना है। न्यू पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर साइज पर क्लिक करना है। इसमें आपको बहुत सारा साइज मिलता है दोस्त, आप जिसमें साइज में फ़ोटो का प्रिंट निकालना चाहते हो उस साइज़ को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो इसमें देख सकते हैं कि size A four A four भी मिल रहा है, ए थ्री भी मिल रहा है और बहुत सारा आपको साइज़ मिल रहा है। तो इसमें मैं जो साइज़ सिलेक्ट कर रहा हूँ दोस्तों, चार गुने सिक्स को सिलेक्ट कर रहा हूँ, यानी कि फोर गुने सिक्स को, तो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और देख सकते हैं कि आपका इस तरह से दोस्तों सेटिंग रहेगा। उसके बाद आपको ओके कर देना है। तो ओके करने के बाद दोस्तों आपका पेज यहाँ पर आ चुका है। उसके बाद आपको मूव टूल को सिलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार से मूव टूल रहेगा, इसको आपको सिलेक्ट कर कर लेना है। अपने फोटो को पकड़ना है, यहाँ पर ला करके इसको पेस्ट कर देना है, यानी कि उठाना है, यहाँ पर ला कर रख रखना है। तो यहाँ पर फोटो आपका आ जाएगा दोस्तों। अब चलिए आपको मैं पेज को जूम कर कर दिखाता हूँ कि कैसे आप अपने फ़ोटो को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। देख सकते हैं कि मेरा फ़ोटो यहाँ पर आ चुका है दोस्तों। अब आप चाहते हैं दोस्तों कि आप आपके फ़ोटो में चारों तरफ से बॉर्डर इंसर्ट हो, यानी कि जो बॉर्डर होता है दोस्तों आप देखते होंगे ब्लैक कलर का बॉर्डर होता है या फिर किसी और कलर का बॉर्डर होता है, तो उसे लगाने के लिए आपको एडिट पर क्लिक करना है। इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा स्ट्रोक, इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें आपको कलर को सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आप कलर का बॉर्डर लगाना चाहते हैं। चलिए मैं ब्लैक कलर को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। बीच में आपको फोर लिख देना है, उसके बाद ओके कर देना। तो देख सकते हैं कि आपके फोटो के चारों तरफ से बॉर्डर इंसर्ट हो चुका है, हो जाएगा।
अब चलिए अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने कीबोर्ड से अल्ट और शिफ्ट बटन को प्रेस रखना है और मूव टूल को सिलेक्ट कर कर दोस्तों आपको अपने माउस से प्रेस कर कर इस फोटो को आगे की ओर खींचना है, यानी कि ड्रैग करना है। तो देख सकते हैं कि ये फोटो आपका डुप्लीकेट होगा, फिर से आपको करना है खींचना है तो फिर से फोटो आपका यहाँ पर डुप्लीकेट होगा दोस्तों। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने अपने फोटो को यहाँ पर तीन बना चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि लेयर पैनल में भी आपको तीन फोटो शो करेगा। तो मैं वन टू आई थ्री यानी कि तीनों लेयर को सिलेक्ट कर लिया हूँ। आपको पेज वाला लेयर को सिलेक्ट नहीं करना है, तीनों को सिलेक्ट करना है दोस्तों। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ई बटन को प्रेस कर लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ई बटन को प्रेस किया है और फिर से आपको यही काम करना है, अल्ट और शिफ्ट को प्रेस रखना है, अपने फोटो को नीचे को ड्रैग करना है तो आपका फोटो डुप्लीकेट होगा। फिर से आपको यही काम करना है और फिर से आपको वही काम करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं कुछ इस टाइप से। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जब मैंने किया दोस्तों तो मेरा फोटो नीचे यानी कि कट रहा है। तो इसको सही करने के लिए आपको सबसे पहले आप सभी लेयर को टिक कर देना। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल टी बटन को प्रेस करना है और जब भी आप कीबोर्ड से कंट्रोल टी बटन को प्रेस किया दोस्तों तो इस तो आपको कुछ इस टाइप से वहाँ पर दिखाई देगा। तो इसको आप अपने अनुसार से यहाँ पर एडजस्टमेंट कर सकते हैं, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं। आप चाहें तो कुछ इस टाइप से इधर उधर करके भी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से मैं यहाँ पर कर लेता हूँ और ऊपर में एक ऑप्शन हमको मिलेगा टिकट करने का, तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हैं कि आपका passport size photo बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों मेरा। तो देख सकते हैं कि इस प्रकार से दोस्तों आप भी बना सकते हैं खुद से। तो इतना काम करने के बाद दोस्तों आप मेरा passport size photo बनकर रेडी हो चुका है। इसको आप चाहें तो प्रिंट निकाल सकते हैं। तो प्रिंट निकालने के लिए दोस्तों आपको फाइल पर क्लिक करना है और इसमें आपको प्रिंट ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना प्रिंटर को सिलेक्ट करना होता है, जो भी जो, जो भी आपके पास प्रिंटर होता होता है। और उसके बाद आप यहाँ से कीजिएगा तो आपका वहाँ पर प्रीव्यू प्रीव्यू दिखाएगा और आप अपना प्रिंट निकाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस कंडीशन में अगर जो आपके पास प्रिंटर नहीं है दोस्तों तो इसको आपको अगर जो सेव करना है पीडीएफ फॉर्मेट में तो उसे सेव करने के लिए दोस्तों आपको फाइल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है और इसमें आपको सिलेक्ट कर लेना है पीडीएफ वाले ऑप्शन को। जैसे कि मैंने पीडीएफ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया, फाइल फाइल का जो भी आप नाम लेना चाहते हो नाम दे, दे दीजिएगा। आप अपना लोकेशन को सिलेक्ट कर लीजिएगा, इसको आप सेव कर दीजिएगा। चलिए इसको मैं सेव कर देता हूँ। तो ये क्या हुआ दोस्तों, ये मेरा passport size photo PDF format में सेव हो चुका है दोस्तों। अगर जो हम चाहें तो कहीं दूसरे जगह प्रिंटर है प्रिंटर है तो वहाँ पर भी जाकर हम पीडीएफ सेंड कर कर वहाँ से भी निकाल सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो ठीक लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से रिलेटेड इस तरह से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो पर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।